नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हेडलाइंस इंडिया में। मैं हूं सार्थक शर्मा। इस समय हम दिल्ली के कनॉट प्लेस पर मौजूद हैं और एक सबसे बड़ी खबर आ गई है, जो निर्भया के दोषी थे, चारों दोषी थे, उनको कल फांसी दी जानी थी, पर उनकी जो फांसी की सज़ा थी वो टाल दी गई है। अभी आगे उस पर विचार किया जाएगा, क्योंकि एक जो थे उनकी अभी फांसी का जो आ, कोर्ट में अभी अटका हुआ था, इसकी वजह से चारों को फांसी नहीं दी जा रही है। सबसे बड़ी खबर यही है। यहाँ पर जनता मौजूद है, उनसे ज़रा बातचीत करते हैं, क्योंकि निर्भया की माँ का कहना है ये केवल और केवल राजनीति से जोड़ा जा रहा है। सर, क्या लगता है, क्या सच में ही राजनीति से जोड़ा जा रहा है जैसा उनकी माँ का बयान आया है?
देखिए, ऐसा है, ये तो निर्भया की माँ है, उनकी बेटी थी, नेचुरल है, उसको दुख तो हो गई। उस दुख के कारण वो ये कह रही हैं कि ये गवर्नमेंट ऐसा कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्योंकि हमारी कानून की जो कुछ पेचीदगियाँ हैं उनका वो फ़ायदा उठा रहे हैं और कुछ नहीं है। जैसे एक को रिट पिटीशन कैंसिल हो गई, तीन की बाकी रह गई, ऐसे एक एक करके नेचुरल है, फांसी तो होनी होनी है, आज नहीं कल, महीने में, डेढ़ महीने में, ये निश्चित है कि हंड्रेड परसेंट फांसी होनी है, वो होके रहेगी। ठीक है, कानून की जो पेचीदगियाँ हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट ने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट को लिख के दे रखा है कि इस कानून में कुछ बदलाव किए जाएं।
पर सवाल सबसे बड़ा ये है कि सात साल से रुकी हुई थी, अब जब टाइम आया, दो बार हो चुका है ऐसा, दोनों बार उनकी टाल दी गई है, आज दूसरी बार ऐसा हुआ है, तो उस पर कैसे देखते हैं?
जो हमारे वकील लोग हैं, नेचुरल है, खिलाड़ी आदमी होते हैं, वो इन्हीं चीज़ का फ़ायदा, कानून का फ़ायदा उठा उठा करके चारों की रिट पिटीशन एक बार क्यों नहीं लगाई, एक एक करके क्यों लगा रहे हैं? यही तो कानून की पेचीदगियाँ हैं जो वो फ़ायदा उठा रहे हैं, वकील लोग या निर्भया के कातिल जो भी है। इस
तो ऐसा तो नहीं है क्या राजनीति से जोड़कर देखा जा रहा हो इस मुद्दे को?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो देखो अपना अपना सोचना है, राजनीति से कानून का क्या लेना देना, कानून अपना काम कर रहा है, राजनीति अपना कर रही है, ये कानून राजनीति का मसला नहीं है।
हाँ अंकल जी, कैसे देखते हैं, जैसे आज चारों दोषियों की फांसी को टाल दिया गया, कल उनको फांसी दी जानी थी, कल सुबह का टाइम मुकर्रर हुआ था पर वो टाल दिया गया, तो कैसे देखते हैं, क्योंकि राजनीति से जोड़कर देखा जा रहा है कैसे मसले को?
राजनीति जो नहीं, ये कानून का कुछ यहाँ सख्त कानून नहीं है। अब सख्त कानून हो जाए तो फांसी को दो बार इन्होंने टाल दिया तो अब तीसरी बार नहीं टलना चाहिए और ये फांसी इसको ज़रूर होना चाहिए। इसके लिए जो है गवर्नमेंट को कड़ा नियम बनाना चाहिए ताकि इसकी फांसी जो है रुके ना किसी भी हालत में।
पर निर्भया की मां ने कहा है कि इसको बस केवल राजनीति मुद्दा बनाया जा रहा है, तो आपको ऐसा लगता है क्या?
इलेक्शन नहीं, राजनीति मुद्दा तो खैर नहीं बनाया जा रहा है, इसके लिए तो ज़रूर होना चाहिए और फांसी होगी, इसको तो कोई टाल ही नहीं सकता है। गवर्नमेंट सख्त है ना, तो गवर्नमेंट को जो है कदम उठाना चाहिए, इसमें जो है इसको फांसी ज़रूर होना चाहिए, इसको टालना नहीं चाहिए।